दोस्तों, अगर आप भी शिखर धवन को एक बेहतरीन बल्लेबाज मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, दिल्ली कैपिटल्स और मुंबई इंडियंस के बीच खेले गए रोमांचक मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स ने मुंबई इंडियंस को एक शर्मनाक हार का स्वाद चखाया, जिसके बाद मुंबई इंडियंस के मेंटोर Sachin तेंदुलकर काफी ज्यादा भड़के हुए नजर आए। यहाँ तक कि उन्होंने तो गुस्से में अपने बयान में ये तक कह डाला कि हमारी इस हार का सारा जिम्मेदार हमारी टीम के कप्तान रोहित शर्मा है। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं आपको Sachin तेंदुलकर के बयान के बारे में, लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, शिखर धवन और श्रेयस अय्यर को वर्ल्ड कप के लिए भारतीय टीम में चुना जाना चाहिए या नहीं? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, बताते हैं 2 अक्टूबर को खेले गए IPL के छियालीसवें मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स और मुंबई इंडियंस की टीम आपस में भिड़ती हुई नजर आई। बता दें, इस मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स के गेंदबाज ने बड़ी शानदार गेंदबाजी का प्रदर्शन करके दिखाया और मुंबई इंडियंस की टीम को मात्र एक सौ उनतीस रनों पर रोकने में कामयाब रहे। बता दें, इस मुकाबले में मुंबई इंडियंस की ओर से बल्लेबाजी में सिर्फ सूर्य कुमार यादव एकमात्र ऐसे बल्लेबाज रहे जिन्होंने अपनी शानदार बल्लेबाजी से सभी प्रशंसकों का दिल जीता। वहीं दिल्ली की ओर से हर एक गेंदबाज ने शानदार गेंदबाजी का प्रदर्शन करते हुए मुंबई के बल्लेबाजी क्रम की धज्जियां उड़ाकर रख दी। बता दें, इस मुकाबले में अक्षर पटेल ने चार ओवर में इक्कीस रन देकर तीन विकेट अपने नाम किए। वहीं आवेश खान ने चार ओवर में पंद्रह रन देकर तीन विकेट अपने नाम किए। बता दें, एक सौ तीस रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरे दिल्ली के बल्लेबाजों ने भी इस मुकाबले में कुछ खास प्रदर्शन नहीं किया, लेकिन श्रेयस अय्यर और रविचंद्रन अश्विन ने अंत तक ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए इस मुकाबले में अपनी टीम को एक बेहद ही शानदार जीत हासिल कराई और दिल्ली ने इस मुकाबले को चार विकेट से जीत लिया। दोस्तों, मुंबई इंडियंस की शर्मनाक हार के बाद मुंबई इंडियंस का हर एक प्रशंसक काफी ज्यादा भड़का हुआ नजर आ रहा है। इतना ही नहीं, टीम के मेंटोर Sachin तेंदुलकर जी, जिन्हें क्रिकेट का भगवान भी कहा जाता है, वो भी सभी खिलाड़ियों से काफी ज्यादा भड़के हुए नजर आए। बता दें, उन्होंने अपने बयान में कहा है कि दिल्ली और मुंबई के बीच खेले गए इस रोमांचक मुकाबले में दिल्ली के खिलाड़ियों ने बड़ा ही शानदार खेल का प्रदर्शन करके दिखाया। उन्होंने पहले गेंदबाजी में हमारी टीम के बल्लेबाजों को धूल चटाने में कोई कमी नहीं छोड़ी, जिसकी वजह से वो मुंबई इंडियंस जैसे खतरनाक बैटिंग लाइनअप को सिर्फ एक सौ उनतीस रनों पर रोकने में कामयाब रहे। लेकिन हमारी टीम के गेंदबाजों ने भी जबरदस्त वापसी करते हुए दिल्ली की टीम को कड़ी टक्कर दी, लेकिन आखिरकार हमें इस मुकाबले में एक बेहद ही शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा। उनके मुताबिक टीम के बल्लेबाजों ने इस मुकाबले में बड़े ही निराशाजनक बल्लेबाजी का प्रदर्शन करके दिखाया। रोहित शर्मा, कायरन पोलार्ड और हार्दिक पांड्या इन जैसे बल्लेबाजों से टीम हमेशा ज्यादा उम्मीद करती है। अगर ये खिलाड़ी इसी तरीके से प्रदर्शन करते रहे तो मुंबई इंडियंस की टीम का दबदबा बाकी सभी टीमों पर है, वो धीरे धीरे खत्म हो जाएगा और हम इस IPL की सबसे कमजोर टीमों में से एक बन जाएंगे। अगर हमारी टीम में Rohit Sharma, Surya Kumar Yadav, Quinton de Kock, Kieron Pollard और हार्दिक पांड्या जैसे ताबड़तोड़ बल्लेबाज मौजूद हैं, फिर भी हम बल्लेबाजी में पूरी तरीके से फ्लॉप रहते हैं, तो उन्हें नहीं लगता कि मुंबई इंडियंस की टीम एक बार फिर IPL का खिताब जीतने में कामयाब रहेगी। Sachin तेंदुलकर के मुताबिक अब मुंबई इंडियंस की टीम को बाकी के मुकाबलों में बल्लेबाजी पर ध्यान देते हुए जबरदस्त बल्लेबाजी का प्रदर्शन करके अभी भी अपनी प्लेऑफ की उम्मीदों को बरकरार रखना चाहिए। लेकिन दोस्तों, आप सभी को क्या लगता है, क्या मुंबई इंडियंस की शर्मनाक हार का सारा जिम्मेदार टीम के बल्लेबाजों का नाकाम रहना था या नहीं? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।